कुकू और जूजू अभी छोटे थे, इसलिए उनके मम्मा पापा उनकी हर इच्छा पूरी करते, उनसे खेलते और ढेर सारी चीजें लेकर देते।
रानो, ऐसा नहीं हो सकता कि हमारे बच्चे हमेशा छोटे ही रहें और मैं इनसे हमेशा ऐसे ही खेलता रहूं।
जब ये बड़े हो जाएंगे तो हम इनकी शादी कर देंगे और हम इनके बच्चों से खेला करेंगे।
मम्मा पापा, मैं नहीं शादी करूँगा।
और जूजू, आप शादी करोगे?
नहीं मम्मा, मैं भी शादी नहीं करूँगा। मैं तो हमेशा अपनी मम्मा के साथ ही रहूँगा। पापा पापा, आज फूलों वाली नदी पर चले। आज संडे है और आज वहाँ मेरी दोस्त तितलियाँ भी आई होंगी और मैं अपने दोस्त रोज से भी मिल लूँगा।
क्यों नहीं मेरे बच्चों, हम नदी की दिशा में ही चले जाते हैं और भोजन भी वहीं से खोज कर लेंगे।
कुकू के पापा, आप कुकू को उठा लें और मैं जूजू को उठा लेती हूँ। सफ़र ज़्यादा है, इन्होंने अभी नया नया ही तो उड़ना सीखा है, ये थक जाएंगे। फिर वो परिवार नदी की दिशा में चला जाता है।
पापा, इस नदी का पानी इतना नीला क्यों है?
ये नदी बहुत गहरी है, इसी कारण इसका पानी नीला दिखता है।
मम्मा मम्मा, ये पहाड़ कितने बड़े होते हैं। मम्मा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं इन पहाड़ों पर अकेला ही आ जाया करूंगा।
और फिर वो फूलों वाली नदी पर पहुंच जाते हैं। तितलियां फूलों से खेल रही थीं और फूल का रंग तो धूप से गहरा लाल हो गया था। सब कुछ बहुत सुंदर था। आगे हो दोस्त?
मैं आ गया, परंतु आप इतने उदास क्यों हो?
क्योंकि दो दिन बाद मेरी पंखुड़ियाँ सूख जाएंगी और मेरा शरीर खत्म हो जाएगा। मैं ये दुनिया छोड़कर नहीं जाना चाहता। ये सुनकर तो कुकू भी उदास हो जाता है। छोटे रोज, आप ऐसे निराश ना हो। जो आया है उसे लौट कर भी जाना है और जो सुगंध आप इन फजाओं में बखेर जाओगे वो तो हमेशा बाकी रहेगी। चाहे आपकी जिंदगी दो दिन की है और कांटे हमेशा रहते हैं, परंतु हर कोई फूलों से प्यार करता है और कांटों से दूर रहता है। मर जाने के खौफ से आप जीते जी मरे हुए हो। जो जिंदगी है उसे तो खुशियों से जी लो। चिड़िया की ये बातें सुनकर वो फूल खुश हो जाता है। आपने ठीक कहा आंटी, कांटे बनकर हमेशा रहने से बेहतर है मैं फूल बनकर दो दिन ही जी लूं।
पापा पापा, क्या आपको अपने मम्मा पापा कभी याद आते हैं? हम तो आपके बिना एक दिन भी जी नहीं सकते और आप अपने मम्मा पापा के बिना कैसे जी लेते हैं?
जूजू, मेरे बच्चे, जब मेरे मम्मा पापा इस दुनिया से गए तो मैं समझा था कि मैं जी नहीं पाऊंगा, मैं भी उनके साथ ही मर जाऊंगा। और जैसे जैसे समय गुजरता गया और फिर जब आप मेरे पास आ गए तो मुझे इतनी खुशियां मिली कि मुझे अपने सारे दुख छोटे लगने लगे।
कुकू और जूजू अब चलें, बहुत खेल लिया, अब हमें भोजन लेकर घर जाना है। मुझे जाकर घोंसले की मरम्मत भी करना है।
मम्मा, आप सारा दिन काम करते थकती नहीं है?
मैं तो थक जाती हूँ, परंतु जब मैं अपने कुकू और जूजू को देखती हूँ तो मेरी सारी थकान दूर हो जाती है। फिर वो सब वहाँ से उड़ते हैं।
लॉटरी का टिकट लें, लॉटरी का टिकट, बड़े इनाम हैं इस लॉटरी में। घर है, सोना है और ढेर सारा भोजन। लॉटरी का टिकट लें।
आप यहाँ क्यों रुक गए? हमें क्या करना है ये लॉटरी का टिकट?
बहन जी, दो साल बाद भी अगर आपकी लॉटरी निकली तो मिलेगी। कभी-कभी ऐसी चीजें जिंदगी में काम आ जाती हैं। ये लें चील दीदी गहियों की एक बाली और हमें एक टिकट दे दें।
चील उन्हें एक टिकट दे देती है जिसे लेकर वो फिर से उड़ते हैं। रात का समय था, वो सब अपने घर में बैठे अपने परिवार में खुशियां बांट रहे थे।
कुकू और जूजू अब सो जाएं, बच्चों आज मैं बहुत थक गई हूँ।
फिर ऐसे वो सब सो जाते हैं। फिर ऐसे ही एक साल गुजर जाता है और अब कुकू और जूजू बड़े हो गए थे। वो तो अच्छे से उड़ सकते थे, वो बहुत तेज उड़ते थे। एक दिन जूजू जब घर आता है तो उसके साथ एक सुंदर सी चिड़िया थी। बेटा, ये चिड़िया कौन है?
मम्मा, ये मेरी पत्नी है, मुझे झरने पर मिली थी ये चिड़िया, शर्मीली है इसका नाम। परंतु बेटा, अगर हमें पहले बताया होता तो हम अपने पंखों से आपकी शादी करते।
पिताजी, समय ही नहीं मिला, मुझे तो देखते ही जूजू जी ने शादी कर ली मुझसे। मैंने तो इन्हें कहा था कि मेरा तो परिवार है नहीं, आप अपने मम्मा पापा को तो बुला लें।
मम्मा पापा, अब मैं बड़ा हो गया हूँ ना, अब मैं सब काम कर सकता हूँ।
अच्छा अच्छा ठीक है शर्मीली बेटा, आज से ये घर आपका ही है।
ना ना आंटी जी, ये घर तो बहुत छोटा है, हम अलग से घर बना लेंगे। मेरी बात हुई थी जूजू जी से।
हाँ मम्मा, मैंने शर्मीली को वचन दिया था कि मैं इसे अलग से घर बना कर दूंगा। मम्मा, मैं आपकी खुशी से अलग घर बनाना चाहता हूँ, मैं आपको निराश नहीं करना चाहता। तो क्या हमें छोड़ दोगे मेरे बेटे?
नहीं मम्मा पापा, मैं हर रोज आपके लिए भोजन भी ले आया करूँगा और आपसे मिल भी जाया करूँगा। अब हम जाएं मम्मा?
जाएं बेटा, आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है। ऐसे जूजू अपने मम्मा पापा को छोड़कर अलग घर बनाने चला जाता है।
अरे कुकू, तुम यहाँ बैठे हुए हो और तुम्हारे बड़े भाई ने तो शादी भी कर ली है और उसने तो अपने लिए अलग से घर भी बना लिया है। मुझे तो पता ही नहीं चला गोरी आंटी।
चलता भी कैसे, ये सब काम चोरी चोरी किया है जूजू ने, ताकि अपने मम्मा पापा के लिए भोजन न लाना पड़े उसे।
कुकू, अब तुम अकेले कैसे अपने मम्मा पापा के लिए भोजन लाया करोगे?
कुकू खामोश रहता है और वहाँ से चला जाता है।
मम्मा, क्या जूजू ने शादी कर ली है? मुझे नहीं बताया किसी ने।
हमें भी अभी थोड़ी देर पहले ही जूजू ने बताया है।
और मम्मा, उसने तो अपना घर भी अलग से बना लिया है और आपके भोजन का अब क्या बनेगा? आपसे तो ज्यादा उड़ भी नहीं होता, मैं अकेला ये सब कैसे करूँगा?
ये सुनकर मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया की आंखों में आंसू आ जाते हैं। शायद उन्हें वो समय याद आ गया था जब वो दोनों भाई छोटे थे और उनके मम्मा पापा उनकी हर खुशी पूरी किया करते थे। वो अपनी जान देते थे अपने बच्चों पर। आप चिंता ना करें हमारी, जूजू बोल कर गया है वो अपने हिस्से का भोजन हमें दे जाया करेगा।
देखते हैं, मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि अब जूजू लौट कर यहाँ आएगा भी।
ऐसे ही रात हो जाती है। कुकू तो सो जाता है, परंतु मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया अभी तक जाग रहे थे। कुकू के पापा, सोए नहीं अभी तक आप?
आज हम बिछड़ गए रानो, आज हम अपने बच्चों से बिछड़ गए।
आप तो बच्चों की तरह रोने लगे, ये सब तो होना ही था।
मुझे दुख इस बात का है कि हमारे बच्चे बार-बार हमारे भोजन की बात कर रहे हैं, जैसे हम बोझ हों उन पर।
अच्छा, आप अब सो जाएं। फिर वो दोनों सो जाते हैं। वो रात देख रहे होंगे आपकी। बेहतर यही है आप जाएं और साफ-साफ बताएं अपने मम्मा पापा को, आप अब उनके लिए भोजन नहीं ला सकते।
शर्मीली, मुझे शर्म आ रही है, मैं कैसे मम्मा पापा से ये बात करूं?
शादी करते समय शर्म नहीं आई, मैं कहती हूँ जाओ। फिर जूजू वहाँ से चला जाता है। अगर आपकी पत्नी यही चाहती है तो ठीक है बेटा, आप हमारी चिंता ना करें। अगर भोजन ना मिला तो हम कौन सा मर जाएंगे। कुकू अभी हमारे पास है, कुछ ना कुछ तो घर लाएगा ही।
मम्मा पापा, आप नाराज तो नहीं हैं?
नहीं बेटा, आप जाएं, हम खुश हैं। जूजू वहाँ से चला जाता है।
मम्मा, जूजू कैसे मजे कर रहा है, इसे तो अब कोई चिंता ही नहीं, वो तो आजाद हो गया सब कामों से।
कुकू बेटा, क्या आप भी ऐसी आज़ादी चाहते हो? चाहता तो हूँ, अपनी मर्जी से घूमूं, अपनी मर्जी से जहाँ चाहूँ जाऊँ, परंतु मुझे आपकी चिंता रहती है।
ऐसा कहते हुए कुकू घर से चला जाता है। तो फिर मैंने सच ही कहा था ना कुकू?
जी आंटी, ऐसा ही है। अब मम्मा पापा का भोजन भी मुझे ही लाना पड़ेगा।
एक चिड़िया देखी हुई है मैंने तुम्हारे लिए, अगर तुम कहो तो मैं शादी कर दूंगी तुम्हारी उस चिड़िया से।
गोरी आंटी, यही तो मैं चाहता हूँ कि मैं भी जूजू भाई की तरह आज़ादी की जिंदगी जीऊँ।
तो फिर आज तुम मेरे साथ मेरे घर में ही रहना, दो चार दिन में कुछ दाने इकट्ठे कर लो तो फिर मैं बिहा दूंगी तुम्हें। अगर अपने मम्मा पापा के लिए भोजन लाते रहोगे तो सारी जिंदगी ऐसे ही रहोगे। कुकू तो चाहता ही ये था। फिर ऐसे ही दस दिन गुजर जाते हैं। मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया के पास घर में जो खाने को था वो भी ख़त्म हो जाता है।
कुकू जूजू से तो अच्छा था, परंतु वो भी गोरी की बातों में आ गया है और उसने लौट कर भी नहीं देखा हमें।
रानो, याद है इसी डर से मैं आपसे कहता था कि काश हमारे बच्चे ऐसे छोटे-छोटे ही रहें और मैं हमेशा उनसे खेलता रहूं।
ऐसे ही उनके घर के दरवाजे पर दस्तक होती है।
आ जाएं, कौन है? दरवाजा खुला ही है।
चील दीदी अंदर आती है।
ये टिकट आपके नाम की थी, आपकी बड़ी लॉटरी लगी है, एक घर और ढेर सारा भोजन और कुछ सोना भी।
ये सुनकर मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया बहुत खुश होते हैं।
चील दीदी, जाते जाते मेरे कुकू और जूजू को बताते जाना, वो हमें छोड़कर चले गए हैं।
अब तो वो दौड़े चले आएंगे, मैं बताती जाऊंगी।
शाम होने को थी, कुकू, जूजू और उसकी पत्नी मम्मा और पापा चिड़िया के पास आते हैं।
मुझे पता है बच्चों आप किस लिए आए हैं, ये सब आपका ही है, परंतु हमें छोड़कर ना जाना।
वो सब खामोश थे। मम्मा और पापा ये जानते थे कि वो किस लालच में वापस लौटे हैं, परंतु फिर भी मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया खुश थे, क्योंकि चाहे कुकू और जूजू बड़े हो गए थे, मम्मा पापा के लिए तो वो बच्चे ही थे।
ये हवा कितनी तेज है, पता नहीं ये तेज हवाएं क्यों होती हैं।
मम्मा, आप तेज हवाओं से क्यों इतना डरती हो?
न जाने क्यों बेटा, मुझे इन तेज हवाओं से बहुत डर लगता है।
रानो चिड़िया अपने घर में सहमी हुई बैठी थी। वो बहुत डरी हुई थी और फिर एक तेज हवा का झोंका आता है और रानो चिड़िया का घर टूटकर गिर जाता है।
कुकू, तुम ठीक हो? मेरे बेटे, तुम ठीक हो? तुम कहाँ हो?
हाँ मम्मा, मैं ठीक हूँ, मेरा पंख दरवाजे के नीचे आ गया है।
और फिर रानो चिड़िया जल्दी से कुकू को उस दरवाजे से बाहर निकालती है। आज तो कोई बड़ी परीक्षा आन पड़ी है मुझ पर, ऐसी तेज हवा में मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं कुकू को लेकर।
मम्मा, आप मेरे लिए दुखी ना हो, मैं अपनी माँ का बहादुर बेटा हूँ। मुझे जरा भी नहीं डर लग रहा इस तेज हवा से, थोड़ी ही देर में हवा रुक जाएगी।
नहीं कुकू, ऐसे मौसम की हवाएं इतनी जल्दी नहीं रुकती और रात भी गहरी हो रही है, ठंड ज़्यादा हो जाएगी। मैं कितनी बदकिस्मत हूँ, ऐसी ठंड में मेरा घर टूट गया। मैं अपने बेटे को सुरक्षित भी नहीं रख सकती ऐसे मौसम में।
ऐसे ना कहे मम्मा, इसमें आपका कोई दोष नहीं है। मम्मा, जब भी कौवे अंकल पर कोई मुसीबत आती है तो मैंने देखा है वो हमेशा आपके पास आता है। क्यों ना हम आज की रात कौवे अंकल के घर चले जाएं।
कुकू, मेरे बेटे तुम कितने अक्लमंद हो, मेरे तो दिमाग में ही नहीं आई ये बात। चलो हम जल्दी से कालू कौवे की तरफ चले जाते हैं। और फिर वो दोनों माँ बेटा कालू कौवे के घर की तरफ चले जाते हैं। कालू भैया, कालू भैया, जल्दी से दरवाज़ा खोलें।
ये कौन है ऐसी रात में? शायद कोई यात्री है, हवा बहुत तेज है।
तुम दरवाज़ा नहीं खोलोगे, यात्री हो या कोई भी, मुझे नींद नहीं आती अगर कोई मेरे घर में हो तो।
मुझे देख तो लेने दो कौन है, ऐसे ही बोले जा रही हो। कौन है?
कालू भैया, जल्दी से दरवाज़ा खोलें, मैं रानो चिड़िया हूँ। मेरा घर तेज हवा में टूट गया है और मेरे कुकू की जान बहुत मुश्किल से बची है।
मैं आता हूँ। गोरी, रानो के बहुत एहसान है मुझ पर, इसे कुछ ना कहना, बस कल वो चली जाएगी। आज की रात उसे रख लो अपने घर में, उसका घर टूट गया है।
और फिर कालू कौवा गोरी का जवाब सुने बगैर ही दरवाज़ा खोलकर रानो चिड़िया को अंदर ले आता है। कौवे भैया, हवा बहुत तेज है, मुझे बहुत डर लग रहा था और वही हुआ जिसका मुझे डर था। मेरा घर तो पूरे का पूरा ही टूट गया। मैं तो बहुत डर गई थी और समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। वो तो कुकू ने मुझे बताया कि मम्मा हम कालू अंकल के घर चले जाते हैं।
और तुमने उस बच्चे की बात मान ली। जरा गौर करो, इतनी सर्दी है, मैं हूँ, कालू है और मेरा जग्गू। देखो कैसी नींद खराब हो गई है मेरे जग्गू की। गोरी शर्म करो, चुप कर जाओ। चुप ही हूँ, मैं कौन सा शोर मचा रही हूँ।
गोरी बहन, आप आराम से सो जाएं, हम दोनों माँ बेटा इस नुक्कड़ में बैठ जाते हैं। बस रात गुजारनी है, सुबह होते ही हम चले जाएंगे।
और फिर गोरी अपना मुंह दूसरी तरफ करके सो जाती है और रानो चिड़िया सारी रात ऐसे ही बैठकर गुजारती और फिर ऐसे ही सुबह हो जाती है। कालू भैया, तुम्हारा बहुत धन्यवाद। अगर आज रात आप मुझे अपने घर में ना आने देते तो हम कहाँ जाते ऐसी तेज हवा में। रानो, ऐसा करो, तुम अपना घर एक दिन में तो बना नहीं पाओगी। मेरा मतलब है शाम तक तो नहीं बन जाएगा ना तुम्हारा घर। तुम ऐसे करो, आज रात भी इधर ही रह लेना। बस ऐसा करना, शाम को आते हुए हम तीनों के लिए भोजन लेती आना। गोरी बात तो ठीक ही कर रही है, मैं ऐसा ही करती हूँ। ठीक है गोरी बहन, मैं ले आऊँगी भोजन आप सबके लिए, लेकिन मैं शाम को आऊँगी क्योंकि मुझे घर बनाने का काम भी करना है। मैं और कालू जा रहे हैं मेरी माँ से मिलने, हम भी शाम को ही लौटेंगे। हमने लंच तो उधर से ही कर लेना है, तुम बस डिनर का बंदोबस्त करके रखना अगर रात गुजारनी है तो।
रानो, तुम गुस्सा ना करना गोरी की बातों का।
नहीं नहीं कालू भैया, मुझे पता है गोरी बहन का। कुकू, तुम इधर ही रहना, मुझे ज़्यादा काम करना है। और फिर रानो चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
जग्गू, बाहर नहीं जाना, घर में ही रहना।
मैं और तुम्हारी मम्मा तुम्हारी नानी से मिलकर आते हैं। और फिर ऐसा कहते हुए कालू कौवा और गोरी कौवी वहाँ से चले जाते हैं।
आप भाई का मजा। कुकू, चलो हम खेलते हैं, तुम वहाँ ऊपर चढ़कर छलांग लगाओ, देखते हैं कौन ज्यादा ऊंची छलांग लगाता है।
नहीं जग्गू, ऐसे खतरनाक खेल नहीं खेलते, हमारे चोट भी लग सकती है।
मैं नहीं डरता, तुम तो बहुत डरते हो।
और जग्गू थोड़ा ऊपर चढ़कर छलांग लगाता है और जैसे ही वो जमीन पर गिरता है उसके पाँव पर चोट लग जाती है और वो रोने लगता है।
मेरे चोट लग गई, <laughs> मेरे दर्द हो रहा है, आ, मम्मा। जग्गू, मैंने कहा था ना ऐसी खतरनाक खेल नहीं खेलते, तुमने भी मेरी बात नहीं मानी।
रानो चिड़िया सारा दिन काम करती है, अपने घर के लिए सारा सामान इकट्ठा करती है। ऐसे ही शाम हो जाती है। अब समय थोड़ा रह गया है, मुझे कालू और गोरी के लिए भोजन भी लेकर जाना है। अगर ना लेकर गई तो वो तो मुझे अपने घर में ही रहने नहीं देंगे। और फिर रानो चिड़िया भोजन ढूंढने चली जाती है। शाम होते ही कालू और गोरी भी वापस लौट आते हैं और घर आते ही गोरी की नज़र जग्गू के पाँव पर पड़ती है और उसके पाँव से तो खून निकल रहा था। जग्गू, मेरे बच्चे, ये क्या हुआ? तुम्हारे पाँव पर चोट कैसे लग गई?
अगर मैंने मम्मा को बताया कि मैंने छलांग लगाई थी तो मम्मा मुझे डांटेंगी, क्यों ना मैं कुकू का नाम ही लगा दूं।
जग्गू अपने दिल में ऐसा सोचता है। जग्गू, बोलते क्यों नहीं? कैसे चोट लग गई है तुम्हारे पाँव पर? कहीं कोई खतरनाक शरारत तो नहीं की?
मम्मा, मम्मा, कुकू ने मुझे धक्का दिया। मैं बैठा था कि कुकू ने पीछे से आकर मुझे धक्का दे दिया।
जग्गू ऐसे अपनी मम्मा को बता ही रहा था कि रानो चिड़िया भी आ जाती है।
अच्छा हुआ तुम भी आ गई। देख लो तुम्हारे कुकू ने धक्का दिया है मेरे जग्गू को, और ये देखो कैसे चोट लगी है मेरे बच्चे के पाँव पर। मम्मा, ये जग्गू झूठ बोल रहा है। जग्गू मुझसे कह रहा था कि वहां ऊपर चढ़कर छलांग लगाओ, मैंने उसे रोका था, लेकिन इसने मेरी बात नहीं मानी।
गोरी, मेरा कुकू कभी ऐसी शरारत नहीं करता, मुझे पता है गलती जग्गू की ही होगी।
अपनी चूचू बंद करो और चुपचाप निकल जाओ मेरे घर से। एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। मेरे छोटे से बच्चे के चोट लगा दी और उल्टा बुरा भी मेरा ही बच्चा। मम्मा, मेरा विश्वास करो, मैंने कुछ नहीं किया।
गोरी, मैं भोजन भी लाई हूँ तुम्हारे लिए, बस आज की रात मुझे अपने घर रह लेने दो। मैं कहाँ जाऊँगी ऐसी ठंड में? तुमने खुद ही तो कहा था।
ऐसा अब नहीं होगा, मैंने कहा था, लेकिन कुकू ने जो किया है ना मेरे बेटे के साथ, मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। चलो निकलो मेरे घर से। मम्मा, मैंने कुछ नहीं किया।
चुप कर जाओ मेरे बच्चे, मुझे पता है तुमने कुछ नहीं किया होगा।
और फिर ऐसा कहते हुए रानो चिड़िया अपने कुकू को लेकर वहां से चली जाती है। भोजन तो छोड़ गई है ना, वो तो नहीं ले गई कहीं साथ ही। मैंने अपनी जिंदगी में तुम्हारे जैसा पत्थर दिल नहीं देखा। मेरा ज्यादा मुंह ना खुलवाना, और वैसे भी मेरा मूड नहीं है तुमसे लड़ाई करने का। चलो जग्गू, अब तुम सो जाओ। और जग्गू सो जाता है।
रानो चिड़िया उसी जंगल में थोड़ा आगे जाकर एक पेड़ पर बैठ जाती है।
मम्मा, ये सब मेरी वजह से हुआ। गोरी आंटी ने हमें मेरी वजह से निकाला अपने घर से।
नहीं मेरे बच्चे, तुम अब ज़्यादा दुखी ना हो, मुझे पता है तुमने कोई शरारत नहीं की होगी।
रात गहरी हो जाती है और ठंड भी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन वो माँ बेटा हौसला नहीं हारते और वो आपस में बातें करते रहते हैं और एक दूसरे का हौसला बुलंद करते रहते हैं। ऐसे ही वो रात गुजर ही जाती है। जैसे ही सुबह होती है, रानो चिड़िया कुकू को साथ लेकर अपने काम में लग जाती है। वो अपने घर की छत के लिए तिनके लाती है और अपने घर में सोने के लिए नरम नरम घास का बिस्तर बनाने के लिए सूखी घास लाती है। वो बहुत ज़्यादा काम करती है।
कुकू बेटा, अब हमारे घर का सारा सामान पूरा हो गया है, अब शाम तक हमारा घर बन जाएगा।
हाँ मम्मा, मैं भी आपकी मदद करूँगा।
और फिर वो दोनों माँ बेटा सूखे पत्ते लेने चले जाते हैं।
जग्गू, मुझे सच सच बताओ, तुम्हारे चोट कैसे आई थी? मुझे पता है कुकू कभी भी ऐसी शरारत नहीं करता। पापा, मैं डर गया था, मुझे लगा मम्मा मुझे मारेगी। पापा, मैंने खुद ही छलांग लगाई थी वो वहाँ ऊपर से, लेकिन पापा, मम्मा तो फिर और भी ज़्यादा गुस्से हो गई आंटी रानो के साथ, इसलिए पापा मैं चुप हो गया।
बेटा, तुमने बहुत बड़ा झूठ बोला। रानो ने कैसे गुजारी होगी रात ऐसी ठंड में? अब तुम चलो मेरे साथ, हम रानो से माफी मांग कर आते हैं। पापा, मैं भी बहुत शर्मिंदा हूँ अपने मन में।
और फिर कालू और जग्गू रानो की तरफ चले जाते हैं। थोड़ा ही आगे उन्हें एक नया और सुंदर सा घर दिखाई देता है।
जग्गू, यही नया घर बना है, यही होगा रानो का घर।
और वो वहां चले जाते हैं। रानो भी घर के बाहर ही बैठी हुई थी।
रानो, जग्गू कुछ कहना चाहता है तुमसे।
लेकिन रानो खामोश रहती है।
आंटी, मुझे माफ़ कर दें, मेरी वजह से मम्मा ने आपको रात को घर से निकाल दिया। आंटी, मैंने खुद ही छलांग लगाई थी, मुझे कुकू ने धक्का नहीं दिया था। मैं डर गया था मम्मा से।
जग्गू बेटा, कैसा भी डर हो, कभी भी झूठ नहीं बोलते, क्योंकि हमें एक झूठ को छुपाने के लिए सौ बार झूठ बोलना पड़ता है।
जग्गू मेरे दोस्त, हमने तुम्हें माफ़ किया।
और फिर वो सब हंसने लगते हैं और रानो चिड़िया का घर भी बन जाता है।